हलो आज है 2nd February और आज इस वीडियो में हम बात पने जा रहे हैं IDBI Bank के बारे में IDBI Bank में एक बहुत बड़ा उच्छाल हमें देखने को मिला था कल जब budget अनौन्स हो रहा था और काफी बड़ी तेजी आये थी शेर 17% तक उचल गया था लेकिन फिर भी end of the day 10% से भी जादा का growth हमें IDBI Bank में देखने को मिला है देखिए IDBI Bank बहुती करजे के बोज दने दबा हुआ बैंक है ये और इसमें एक बहुत बड़ी तेजी आने का reason क्या है और खरीदारी इसमें बनती है कि नहीं उसके बारे में हम इस वीडियो में बात करेंगे लेकिन उससे पहले अगर आपने विद्य चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजे क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियो से जो आपको काफी ज्यादा help करेंगे तो चलिए शुरू करते हैं तो आइडि भी ये बैंक अगर बात करें तो 37 रुपीज के उपर ये श्याद ट्रेट कर रहा है पिछले एक महिने में इसके शैर्स में 0.81% का ग्रोथ है जनरली एक ही दिन में इसने इतना बड़ा जंप लगाया 33 रुपीज से उठकर सीधा 37 रुपीज तक पहुंचे लेकिन उस दिन ये 39 रुपीज तक भी पहुंच गया तो अल्मूस 40 रुपे तक ये शैर्स पहुंच गया था अब एक 33 रुपीज तक का लो है एक बहुत बड़ी गिरावट हमें देखने को मिली थी और एक ही दिन में सारा का सारा लॉस इसने रिकावर कर लिया पिछले एक साल में IDBI बैंक के बाद के बाद के 32 परसंट से भी जादा की इसमें गिरावट है 55 रुपे तक का हाई है 24 रुपे तक का लो है से अब government हड जाएगी मतलब IDBI bank अब government के अंडर में नहीं रहेगी तो definitely जब private sector की यहां पर बात आती है तो किसी भी शर्च में तेजी आना लाजमी है और वही IDBI bank में देखने को मिला है यहां पर अगर हम बात करें तो देखें IDBI bank ने हमें ना एक साल में पैसा कमा कर दिया है यह वो bank है जिसने पैसा कमा कर दिया ही नहीं है दस साल में भी 69% के गिरावट है 200 रुपे तक का हाई आप देखें चार्ट गिरावट तेजी गिरावट तेजी तो यह बिसमें बनता रहा है लाजगेप शोगे 31,700 करोड के आसपास का इसका मार्केट के अगर हम बात करें तो उस दिन पौने तीन करोड तक का इसका वॉल्यूम ट्रेट हमें देखने को मिला था देकिन न्यूस थी के गवर्वर्मेंट लुक्स टू एक्जिट IDBI bank फुली तो अब सरकार का IDBI में आप देखिए तो बाकी के भी ये दीरे-दीरे बेज कर इससे पूरी करीके से एक्जिट कर जाएंगे तो IDBI bank कोई सरकारी bank नहीं रहेगे आने वाले दिनों में अब जब प्राइवेट सेक्टर में bank जाएगे तो आप जानते हैं कि इसमें कितनी तेजी हमें देखने को मिल सकती है लेकिन फिर भी मैं इस bank को लेकर उत्मा जाद पॉजिटिव और excited इसलिए नहीं हूँ क्योंकि bank ने कभी profit करके दिया ही नहीं है अब खुछ देखे हर quarter में 3500-3800 करोड के losses है सब्टेमबर से लेके अभी भी आप अगर देखेंगे तो 5000 करोड का ही इसका interest earning है interest earning भी बहुत का महिन का और उसमें भी 3000-3000 करोड का loss हमें देखने को मिल जाता है यहाँ पर अगर हम बात करने जाएंगे तो promoter के पास 98% से भी जादा की holding है और सबसे जादा holding यहाँ पर LIC की है life जिनके पास 51% जितनी holding देखने को मिल रही है अब को देखिए FI mutual fund insurance company कोई इसमें हाथ नहीं डाल रहा है कोई इसमें हाथ डाल ही नहीं रहा है क्योंकि सबको पता है कि गाटे का शौदा ही है 2015 में इसने dividend किया था उसके बाद कोई dividend भी पें नहीं किया है आइड़ी बेंक के बारे में बात करें तो definitely technical rating थोड़ी बहुत अच्छी दिखा रही है लेकिन फिर भी आप देखिए according to money control जो 39% लोग इसमें बेचने के लिए क्या रहे है और सबसे बड़ी इनके बात है balance sheet की अब खुद देखिए पौने तीन लाग करोड से भी ज्याद से चाड़े तीन हजार करोड तक के होते हैं तो definitely यह वो bank तो नहीं है कि जिसमें आप पैसा लगाना पसंद करोगे तो IDBA bank में मेरा यही है कि promoter की holding भी अगर आपको एक बार दिखनी हो तो आप देख सकते हैं कि बले promoter की holding यहाँ पर increase होए लेकिन वो सिफीज क्यों को खरी खरीदो इसको और LSA ने खुद कहा था कि भाईया वो इसको खरीदना भी नहीं चाहते थे लेकिन फिर भी इनको खरीदना पढ़ रहा है FIS की भी बात करेंगे तो देखे तो 0.05% से गिरकर सिफ 0.01% की ही FIS की holding है Insurance Company भी यहाँ से दीरे दीरे exit हो रही है Mutual Fund ने तो इसमें हाथ डाला ही नहीं है तो और रहल मैं आपको यही कहूँगा कि अगर IDBI Bank में इस ख़बर से तेजी आती है तो आपके पास एक अच्छा मौका है इसको बेच कर exit करने का इसमें re-entry करने का मौका मुझे नहीं लग रहा है क्योंकि देखे इससे भी अच्छे अच्छे banks है जो अच्छे price पर trade कर रहे हैं और definitely government bank नहीं private bank भी अच्छे खासे price को पर trade कर रहे हैं जिस पर आप चाहे तो अपना दाव खेल सकते हैं IDBI bank में अगर खरीदार की है तो इस तेजी का फाइदा उठाए exit चाहे तो हो सकते हैं लेकिन नई entry fresh buying के लिए तो मैं मना ही करूँगा कि ना ही करे तो बहतर होगा fresh buying इसमें ना ही करे तो बहतर होगा क्योंकि देखे इतनी ज़ादा तेजी आ जाएगी बाद में जब गिरावट आएगी तो आप एक बहुत बड़े loss में चले जाएगी तो कि देखो बेशने में भी time लगेगा इसको जब government इतनी सारी stock को जब बेशने पिर निकालेगी तो आप खुछ समझ सकते हैं कि चीजे सही नहीं होगी यहाँ पर तो मैं यही कहूँगा दूर रहें जादा लालच में ना आए एक्चुली मार्केट अभी हाद रख जैसे बजट रिप्रेजन हुआ है तो उसके बाद अभी हाद रख उतनी जादा खास excitement नहीं है मार्केट में तो bottom fishing करने की भी बिल्कुल भी ना सोचे सब्सक्राइब के बारे में आपको सोचते हैं वह भी आप मुझे कमेंट में लिखतर बता सकते हैं थैंक्यू